Bihar board के छात्र और छात्राओं के लिए इंतजार की घड़ियां समाप्त हो गई है। आपका मार्कशीट आपके स्कूल कॉलेज में मिलना शुरू हो गया है। मार्कशीट के साथ आप एस एल सी और सी एल सी भी जाकर ला सकते हैं और इसके साथ आप आचरण प्रमाण पत्र भी निकाल सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप कॉलेज छोड़ रहे हैं, दूसरे कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं, तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी साथ ही साथ आप आवेदन कर सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके स्कूल कॉलेज में मिलेंगे, आपको कौन से डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर मांगे जा रहे हैं। चार डॉक्यूमेंट्स लेकर आने के लिए बोला गया है। जैसा कि आपको पहले से पता है कि पच्चीस मई से बारह जून तक का लास्ट डेट रखा गया था मार्कशीट बांटने का, जिसमें बहुत सारे स्कूल कॉलेज में मार्कशीट मिलना भी लगा था, जिसका वीडियो भी वायरल हो गया था, जिसमें टीचर जो है घूस लेते हुए आ, पकड़े गए थे। आप भी वो वीडियो देखे होंगे मेरे चैनल पे भी। तो आपको बता दें कि मार्कशीट जो है बहुत सारे कॉलेज में चौदह जून को ही बुलाया गया है। तो जो भी आपका कॉलेज का डेट है उस डेट में आप जाएंगे और किसी किसी कॉलेज में बीस जून को बुलाया गया है। ठीक है, अपने कॉलेज के डेट के अनुसार आप जाएंगे। हालांकि मार्कशीट जो है अब मिलने लगा है इंटर और मैट्रिक दोनों का, इसमें कोई डाउट नहीं है। ठीक है, आप अपने कॉलेज जाकर एक बार ज़रूर आप मार्कशीट लाने के लिए जाएँ। साथ ही साथ कुछ डॉक्यूमेंट्स जो बताए गए हैं वो ज़रूर से लेकर जाना। अगर आप खुद लेकर जा रहे हो और पेरेंट्स लेकर जा रहे हैं लाने के लिए, तो दोनों में क्या अंतर है ध्यान से देखिएगा। अगर आप खुद लाने जा रहे हैं तो आपको कुछ नहीं, सिर्फ आपको एडमिट कार्ड लेकर जाना है। अगर आप इंटर का परीक्षा दिए तो इंटर का एडमिट कार्ड, ठीक है बाबू। अगर मैट्रिक का परीक्षा दिए है तो मैट्रिक का एडमिट कार्ड, ये चीज़ हो गया। दूसरी बड़ी चीज़, अगर आपके कॉलेज में आइडेंटिटी कार्ड भी मिला है तो वो भी आप लेके जाएं, परिचय पत्र जो आपको मिला है। नहीं मिला है तो एडमिट कार्ड लेकर जाएं, आधार कार्ड लेकर जाएं। और साथ ही साथ आपको बता दें एक ज़रूरी चीज़ आपको लेकर जाना है, आपको नो ड्यूज का रसीद जो है वो आपको लेकर जाना है। यानी आपने अभी तक जितने भी पैसे पेमेंट किए हैं वो आपको नो ड्यूज वाला रसीद लेकर जाना होगा, जो कि किसी स्कूल में गुलाबी, किसी में पीला, तो किसी में हल्का हरा कलर का मिलता है। ठीक है, अगर आपके पेरेंट्स आ रहे हैं तो पेरेंट्स भी ये सारे डॉक्यूमेंट्स तो लेंगे ही लेंगे, साथ ही साथ आपका आधार कार्ड भी लेंगे। ध्यान रखेंगे कि मार्कशीट किसी किसी केस में जो है सिर्फ स्टूडेंट को ही दिया जाता है, आपके पेरेंट्स को नहीं दिया जाता है। ठीक है, किसी किसी कॉलेज में, क्योंकि मार्कशीट लेने के टाइम जो है आपका सिग्नेचर करवाया जाता है, एक रजिस्टर आपको दिया जाएगा, उसके सामने आपका सिग्नेचर होगा कि आपने मार्कशीट जो है वो आपने पा लिया है। ठीक है, तो आप खुद भी जा सकते हैं और पेरेंट्स को भी भेज सकते हैं। कोशिश करें कि आप खुद ही जाए। किसी किसी स्कूल कॉलेज में जो है पेरेंट्स को देने से मना कर देता है, तो इस इस बात का ध्यान रखेंगे। साथ ही साथ आपको बता दें कि आप मार्कशीट लाने जा रहे हैं तो एस एल सी और सी एल सी या माइग्रेशन सर्टिफिकेट या आचरण प्रमाण पत्र ये आपको कैसे मिलेगा, इसके लिए क्या करना होगा। मार्कशीट तो आपको हाथों हाथ मिल रहा है और एस एल सी और सी एल सी के लिए आपको एक फॉर्म जो है वो आपसे फिल करवाया जाएगा। वो फॉर्म जो है फिल करके आपको जमा कर देना है और उसके बाद जो है स्कूल कॉलेज पे डिपेंड करता है कि वो आपको सेम डे दे या दो दिन आपको बाद बुलाया जाए। ठीक है, तो इस तरीके से आप एस एल सी और सी एल सी भी ले सकते हैं और माइग्रेशन सर्टिफिकेट के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। अगर आप ग्यारह बजे जाते हैं तो हो सकता है आपको सेम डे मिल जाएगा। तो कोशिश करें मॉर्निंग टाइम में जाने के लिए स्कूल कॉलेज ग्यारह बजे जाइए ताकि आपका काम जो है सेम डे में हो जाए। तीन बजे तक आपका सब कुछ आपको मिल जाए, बार बार स्कूल कॉलेज दौड़ना ना पड़े, क्योंकि आपका रजिस्ट्रेशन सभी यूनिवर्सिटी में शुरू हो गया है, इंटर में एडमिशन भी शुरू होने जा रहा है। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के बाद आपको एडमिशन के लिए सारे डॉक्यूमेंट जो है वो आपको लगेंगे, जो कि आपको कॉलेज में जमा करना होगा। ठीक है, जब एडमिशन शुरू हो जाएगा तो मार्कशीट लेने में आपको दिक्कत हो जाएगा। ठीक है, भीड़ लगने लगेगी एडमिशन को, तो मार्कशीट आपको नहीं मिल पाएगा। बहुत सारे कॉलेज जो है अगर बंद हैं, समर वेकेशन पे है, तो भी आपका जो ऑफिस है वो खुला रहता है। ठीक है, तो आपको ये टेंशन नहीं लेना है कि सर मेरा समर वेकेशन है, गर्मी की छुट्टी चल रही है कॉलेज में, कॉलेज बंद है। ऑफिस जो है वो खुलता है, किसी भी स्कूल कॉलेज का ऑफिस का एक टाइमिंग होता है खुलने का, खुलता है। जिसमें आपका गर्मी की छुट्टी चल रही है वहाँ आपका कार्यालय जो है ग्यारह बजे से लेकर दो बजे या एक बजे तक खुलता है। तो आप कोशिश करें ग्यारह बजे हर हाल में आप कॉलेज चले जाएं। और अगर आपको मार्कशीट नहीं मिलता है तो आपको एक डेट दे देगा कि अच्छा ठीक है अभी नहीं है तो आप चौदह जून को आइए या बीस जून को आइए। ठीक है, तो अब आपको स्कूल कॉलेज ज़रूर से जाना चाहिए, अब वेट नहीं करना चाहिए मेरे ख्याल से। ठीक है गाइज, बने रहे इस चैनल पे, जो भी अपडेट आएगी आपको इस चैनल पे मिलती रहेगी। फटाफट वीडियो को शेयर कर दे ताकि सभी अपना marksheet, S L C, migration certificate सभी लेकर चले आए।